तो आज हम अपनी जावस्क्रिप्ट की सीरीज कंटीनू करने वाले हैं, और आज हमारी जावस्क्रिप्ट सीरीज का लेक्चर 3 है, लेक्चर 1 और लेक्चर 2 में पहले साही बना चुका हूँ, प्रेलिस का लिंक मैं आपको दिस्क्रिप्शन वॉक्स में दे दूँगा, जित लेक्चर चालो करते हैं, लेक्चर 3, तो लेक्चर 3 काइसलेबर.txt, ठीक है, तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम केवल एक ही टॉपिक करने वाले हैं, पर वो एक टॉपिक काफी साथ important है, ठीक है, what we will be doing in this वीडियो, तो आज हम अपनी वीडियो में करने वाले हैं, आज की वीडियो के बाद हम प्रो बन जाएंगे, विल बिकम प्रो इन कॉल्बैक्स मार्क माइवर्ट्स गाईज, I bet you, कि हम कॉल्बैक्स में प्रो बन जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको पता लगए है कि इस वीडियो का फ्लो के रहने वाला है, हम कॉल्बैक सीख भीने में आजाएगा, notepad, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर अपना notepad खूल लिया है, यहाँ पर मैं दो signal बनाता हूं, दो case पनाता हूं मैं Case 2 तो यहां पर हम Case 1 discuss करने वाले हैं और Case 1 में क्या है हमारे पास सबसे पहले Case 1 Task Case 1 में हमारे पास दो टास्क है पहला है Task 1 Task 1 है read a file जो कि मैं आपको lecture 2 में करा चुका हूँ ठीक है और Task 2 एक बहुती सिंपल ऑपरेशन है Task 2 है हमारे पास print even numbers between 1 & 100 यह भी काफी जदा असान है यह फॉर्डूप और इफैस की मतलब से काफी जदा असानी से हो सकता है तो मैंने आपको पुराने lectures में बताया था कि JavaScript में main function नहीं होता है तो JavaScript language का flow कैसा होता है JavaScript language का flow होता है top to bottom ठीक है मतलब कि जो पहले लिखा है top में वह पहले execute होगा फिर जो बाद में लिखा है वह बाद में execute होगा तो अगर मैंने सबसे पहले task 1 लिखा है मतलब मेरी एक JavaScript की file है ठीक है उसमे मैंने पहले task 1 लिखा है ठीक है फिर मैंने task 2 लिखा है तो पहले task 1 execute होगा ठीक है वह file में से read करेगा और फिर ये task 2 execute होगा let's suppose task 1 को करने के लिए 5 seconds चाहिए ठीक है मैं हाँ पर लिख जाता हूँ time required time required task 1 को complete करने के लिए हमें 5 seconds चाहिए और time required for task 2 उसमें भी हमें 5 seconds चाहिए ठीक है तो अगर पहले मेरा task 1 execute होगा 5 seconds में दूसरा भाई मेरा task 2 execute होगा 5 seconds में तो मेरे को total जो time लग जाएगा वो मेरा कितना total time लग जाएगा यहाँ पर मैं लिख देता हूँ total time total time total time है हमारे पास 10 seconds जाहिट सी बाद है total time है 10 seconds पर गाईज अगर यहाँ पर मेरे पास यह task दोनों parallel में चले दोनों टास पैरलली में चले तो यह 10 seconds नहीं मैं 5 seconds में इससे कर सकता हूँ 10 seconds नहीं मैं 5 seconds में कर सकता हूँ अब यह दोनों टास में parallel ही कैसे चलाओंगा यही मैं callback की मद्द से कर सकता हूँ यही मैं callback की मद्द से कर सकता हूँ अब आप ध्यान से देखेंगे रिडब फाइल किसका फंक्शन है एक disk का फंक्शन है और जो हमारे पास है और सीउंप टास्की का फंक्शन है यह किसका का फंक्शन है यह ignore तो यह CPU का function है, यह disk का function है, यह CPU का function है, तो हम क्या कहेंगे, callback function क्या करता है, callback function, अब मैं बताने जा रहा हूँ, callback function क्या करता है, भाई हमारा compiler आया, या फिर जो भी node board का आया, हमारे पास interpreter, उसने का भाई task 1 perform कर दे, ठीक है, उसने वो wait कर रहा है, 5 second तक, कि जब भी भाई, disk में से हम पूरी file read कर लेंगे, वो 5 second तक wait करेगा, फिर वो आगे बढ़ेगा, फिर वो task 2 को करेगा, भाई तुम execute हो जाओ, 5 second अफिर वो ये भी कह सकता है, task 1, तुम file में से read करो, तुम file में से read करने में बहुत ज़्यादा time लगा रहे हो, यहाँ पर तुम मैंने 5 second लिखा है, पर अगर file 1 GB कोई तो वो काफी ज़्यादा time लगा सकता है, तो task 1 को कहेगा, तुम भाई read करना start करो, मैं तुम्हारे पास आ चुका हूं, परना मैं तुम्हारे इंतजार नहीं कर रहा हूं, तुम्हारे task खतम होने का, मैं आगे बढ़ रहा हूं, मेरे को आगे बहुत साथ task करने है, मैं आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है, ठीक है, तो task 1 ने का, ठीक है भाई, कि भाई, मैं अपना काम चालू कर रहा तुम आगे बढ़ चुके हो, तो मैं अपना result और output किसे दूँगा, तो मैं यहाँ पर कहुँगा कि मैं यहाँ पर अपने एक बंदा छोड़ के जा रहा हूँ, मतलब कि मैं यहाँ पर callback function छोड़ के जा रहा हूँ, तुम जब भी तुमारा काम खतम हो जाएगा, तो तुम callback function को अपना output दे देना या फिर अपना result दे देना, ठीक है, तो मैं यह कर सकता हूँ, ठीक है, इससे क्या होगा, कि मैं यहाँ पर आउँगा, task 1 मैं हाँ पर callback function छोड़ के जा रहा हूँ, तुम जब भी read file कर लो, तब result callback function को दे देना, मैं task 1 में 1 second जैसे मैंने व्यतीत करा उसको यह बात समझाने में, ठीक है, task 2 में, task 2 के पास गया, task 2 के पास मैं 5 second बैठा रहा भई, इसको मैं callback function नहीं दे रहा हूँ, मेरी मर्जी, तो मैं task 2 के पास बैठा रहा कि भई, task 2 तुम अराम से अपना काम करो, 5 second ठीक है, तो मेरे को total time कितना लगा, 1 second, मैंने disk को भी तो बात समझानी है न मेरे को, भाई कि तुम चालू कर दो काम, तुम चालू कर दो काम, और callback को अपना result दे दे रहा, मैं आगे जा रहा हूँ, मालो, 1 second मैंने इस पे व्यतीत करा, 5 second इस पे व्यतीत करे, जहां मेरे को total time 10 second लग रहा था, तो जहां पर मेरे को total time 10 second लग रह करते हैं, I hope आपको अब चीजे समझ में आ रही होंगी, काफी साथा गहराई से समझ में आ रही होंगी, अब मैं पहले एक ना simple program लिखता हूँ, एक simple program क्या लिखता हूँ, मैं पहले फाइल को read करा हूँगा, और फिर print number करूँगा, मतलब without callback, ठीक है, तो मैंने हाँ पर lecture 3 में callback.js नाम से एक file बना रखी है, तो मैं इस पूरे code को erase कर देता हूँ, जो मैंने पहले लिख रखा है, मैंने पूरे code को अपना erase कर दिया है, अब मेरे पास task 1 क्या है, मेरे पास task 1 है, read content from a file, फिर task 2 है, print all the numbers from 1 to 100, तो file में से read कराने के लिए, मुझे file में का एक object बनाना से require, और मैं यहाँ पर double quotes में file का नाम लिख दूँआ, अब मेरे को file को read करना है, read कैसे करूँआ, let read data, read data मेरा यहाँ पर आ गया है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, fs.read file sync, read file sync, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, अपने file का path, मेरे file का path क्या है, let suppose, मैं f1.txt में मैंने क content लिख रहा है, hello my name is lavish, I write code, etc, etc, मैं उसको read करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर, क्या लिखूँगा, मैं हाँ पर, simply मैं यहाँ पर लिख दूँगा, इसका path, f1.txt, ठीक है, अब मैं comma लगा के लिख दूँगा, utf8, utf8 कुछ नहीं बता हमारे ले अच्छी नहीं है, हमें text format में चाहिए, इस बज़े से हम utf8 लगाई है, क्या से असान है, ठीक है, हमने हाँ से फाइल से read कर लिया है, ठीक है, अब इससे पहले, ठीक है, task 1 चालूँ से पहले, मैं एक console message भेजता हूँ, console.log, यहाँ पर, task 1 is started, class is started, मतलब अभी started ह हो गया है, ठीक है, is about to start, is started, नहीं, is about to start, ठीक है, मैं नहीं हाँ पर task 1 को perform करा, task 1 को perform करा, जो data मैंने read करा है, उसे मैं print भी करा देता हूं console.log ठीक है मैंने क्या यहाँ पर read data को मैं print करा देता हूं sorry यहाँ पर आएगा r e ad read data को मैंने हाँ पर print करा दिया है ठीक है तो मैंने हाँ पर अपना task one perform करा है space देता हूं task one perform करा अब मेरा task one खतम हो चुका है, तो मैं एक message print करा हूँगा, console.log, यहाँ पर मैं क्या कहूँगा, task 1 is finished, भाई task 1 मेरा finished हो चुका है, मैं इसे save कर लेता हूँ, save करने के बाद, अभी मैं web development के folder के अंदर हूँ, सबसे पहले मुझे javascript के folder के अंदर जाना पड़ेगा, फिर lecture 3 के folder के अंदर जा तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, cd javascript, मैं javascript folder के अंदर आ गया, फिर मैं लिख दूँगा, cd lecture 3, मैं lecture 3 folder के अंदर आ गया, अब मैं callbacks.js को चलाना चाहता हूँ, उसके लिए मेरे को लिखना है node, callbacks.js, अब जैसे ही मैं enter तबाऊंगा, तो आप यहाँ पर देख सकत फिर task 1 perform हुआ, जो भी read it data है, वो मेरे को यहाँ पर मिल गया है, और फिर यहाँ पर आ गया, task 1 is finished, तो यहाँ पर हमने कुछ भी नया नहीं करा है, अब मैं task 2 कर लेता हूँ, task 2 कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं message आता हूँ, console.log, task 2 is about to start, is about to start, ठीक है, अब मैं task 2 को perform करता फटा-फट से एक लिख लेता हूँ, इसमें मैं ज्यादा time spend नहीं करना चाहता, मुझे क्या करना है, 1 से लेकर 100 तक के सारे even numbers को print करना है, यहाँ पर मैं जाहिर सी बाते एक लिख दूँगा, if I model us 2 is equal to 0, then, हम यहाँ पर एक count variable बना लेता है, let count equal to 0, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, count, print के जगा लिख देता हूँ, count, count, count all the even number from 1 to 100, तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा, count plus plus, और मैं console.log कर दूँगा, console.log कर दूँगा, count को, ठीक है, अब यहाँ पर मेरे पास, मेरा function task2 खतम हो चुका है, task2 कितना था, मेरे पास task2 था, बस इतना, ठीक है, अब मैं task, एक console message print करा दूँगा, console.log, task2 is finished, task2 is finished, तो इसमें तो हमने कुछ भी नया नहीं सीखा है, इसे save कर देता हूँ, और फटा-फट से इसे दुबारा से run करके दिखा देता हूँ, मैं आपको, ठीक है जी, पहले clear क कर देता हूँ, screen को, अब मैंने जैसे चलाया, तो यहाँ पर क्या आ रहा है, देखो, task1 is about to start, फिर मैंने file में से read करा है, file में से जो भी मैंने read करा है, उसे मैंने print कराया है, फिर task1 finished हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर task2 is about to start, ठीक है, task2 में क्या हुआ, number of, even number हमें find out करने थे, one से लेकर 100 जो किया, 50 वो print करा, फिर task2 is finished, अब जो मैंने आपको concept सिखाया था, कि मैंने क्या का था, मैं task1 के खतम होने का इंदजार नहीं करूँगा, मैं task1 से करूँगा, कि भाई, तु काम कर ले, मैं एको आगे भी बहुत task करने है, मैं आगे जा रहा हूँ, तो task1 मुझ किसे दूँगा, तुम तो आगे जा रहे हो, तुम पीछे मुड के थोड़ी ना होगे, तुम तो आगे जा रहे हो, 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 तुम तो अपना result दे देना, ठीक है, तो अब यहां पर यह है मेरा task 1, अब मैं अपना task 1 basically मेरा यहां पर perform हो रहा है, क्योंकि यहां पर तो मैं fs का एक object बना रहा हूं, यहां पर मैं क्या करना हूं, जो भी मैंने data को read करा है, वो मैं print करा रहा हूं, तो मैं यहां से अगर let read data को remove कर दे तो यह न, मतलब कि यह दूसरा task चालू नहीं करेगा, ठीक है, यह दूसरा task चालू नहीं करेगा, तो मुझे क्या करना है, इसे asynchronous बनाना है, ठीक है, इसे हम समझेंगे आगे, इसे हमें asynchronous बनाना है, तो callback function जब भी हम use करेंगे, तो जिस function के अंदर हम callback function को use कर रहे है, उस तो जो inner function है उसे हम callback function कहते हैं ठीक है अब यहाँ पर जो read file है वो एक function है तो इस function के अंदर मैं callback function लिखने वाला हूँ तो जो भारवाला function है वो synchronous नहीं होना चाहिए तो मैं यहाँ से sync हटा दूँगा ठीक है synchronous यही दर्शाता है कि भाई जब एक टाक्स चल रहा है ना मतलब एक टाक्स चल रहा है तो दूसरा टास्क ना आए ठीक है अब ऐसा क्यों होता है क्योंकि जब एक थ्रेड है ना तो दूसरा थ्रेड वो नहीं लाना चाहता है यह हम database और operating system के concept में जा रहे हैं डेट ल function होता है और read file भी तो एक function है तो जो आउटर function होता है वो asynchronous होना चाहिए synchronous नहीं होना चाहिए ठीक है अब यहां पर मैं अपना callback function लिख दूँँगा तीसरे parameter में function असान है असान है तो मैं नई समझ में आया होगा दुबारा लिखता हूं मैं मेरे को क्या लिखना है function का मैंने syntax क्या बताया था function लिख दो फिर दो curly braces लगा दो फिर दो curly braces लगा दो एंटर ठीक है यहां पर नहीं दो parameter आते है इसके पास पहला आता है error दूसरा आता है इसका callback function को हम यह इसलिए छोड़ते हैं ताकि यह result दे पाए जो भी यह काम कर रहा है यह result दे पाए क्योंकि हम तो आगे task करने के लिए जा चुके हैं तो result तो आ जाएगा यह second वाले parameter में और अगर इसने अच्छे से task perform नहीं करा है तो कुछ error आएगा और अगर error आता है तो वो भी हमें बता देगा और error आजाएगा यह इस वाले में मतलब इस वाली चीज में Error आजाएगा ठीक है तो अभी हम data और error को print करा के देखेंगे पर उससे पहले में चाहता हूं कि मैं यह वाली line है न यह वाई, इस वाली line को में remove कर देता है यहा, अगर मैं इस इन दोनों लाइन को Ctrl C और मैं यहाँ पर Ctrl V करता हूँ One second guys, यहाँ पर मैंने Ctrl V कर दिया है ठीक है अब यहाँ पर read data को मैं रेको print नहीं कराना है तो read data तो कुछ है ही नहीं मेरा answer किसमें आ रहा है, data में answer आ रहा है तो मैं data को print करा हूँआ अब आप ध्यान से देखे दूबारा मैं आपको flow समझाता हूँ सबसे पहले Task 1 is about to start Task 1 में मैंने पहले fs का object बनाया फिर मैंने फाइल को read कराया मैंने का भाई मैं यहाँ पर callback function पास कर रहा हूँ क्यों callback function पास कर रहा हूँ इसके बाद finish नहीं होगा जब यह callback function callback function के पास flow जाएगा तभी तो task 1 finished होगा तो task 1 यहाँ पर मैंने finish कर दिया है फिर इतने part में तो मैंने कुछ change करा ही नहीं है ठीक है अब मैं इसको save कर देता हूँ मैंने इसको save कराया है और मैं अब दुबारा चला के दिखाता हूँ जी दुबारा चला के दिखार हो मैं इसको अब आप देखें यहाँ पर हुआ है magic task 1 is about to start task 1 is about to start अब task 1 start हो चुका है पर parallelly task 2 भी start हो चुका है task 2 ने perform कर लिया है उसने 1 से लेकर 100 तक अपने task 2 खतम हो चुका है उसके बाद task 1 finish हुआ है तो आप देख रहे है दोनों task approximately parallelly चल रहे है तो यही मैं आपको दिखाना चाहता था यही मैं आपको show करना चाहता था कि चीजे कैसे काम कर रही है अब अगर मैं हाँ पर console.log data लिख देता हूँ and आपको का था इस data में read it content आता है इसे save करता हूँ इसे save करता हूँ और अब मैं इसे चलाने कोश्च करता हूँ हाँ तो आप देख सकते है task 1 is about to start task 1 खतम नहीं हुआ है task 2 is about to start task 2 ने count कर लिया 1 से लेकर 100 तक कि कितने उसमें even number है task 2 हमारे पास यहां पर finish हो रहा है task 2 यहां पर finish हो गया है फिर जो भी task 1 का जो content ऊहाँ आㅠㅠ क्वान बवा मैंने रिट कर दा था मैंने फिर वह print कर आ यहां पर फिर जा कर हमारे पास task 1 नहीं पर फिनिश हुआ है मैं कंच क्लिया आ रहा होगा कर देता हूँ और यहाँ पर मैं देख सकते हैं आप यहाँ पर error न ला रहा है जैसे कि मैं दिखा सकता हूँ क्योंकि error कुछ ही नहीं जब यहाँ पर यह successfully read नहीं कर पाएगा कुछ-कुछ scenario ऐसे होते हैं तो काफिता असान example है तो यहाँ पर यह error भी show करेगा तो आपको callback function समझirmें आ गये होंगे। काफी अची तरीके से callback function समझनें आ गये होंगे। Ai दो पाँच की वीडियो आपको पसंद आईए तो इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा अगर आप यहाँ तक आये ना, तो प्लीज लाइक कर दीजेगा अगर वीडियो पसंद आई है तो और अगर आप यहां तक आया है तो कमेंट सेक्शन में जरूर यह कमेंट कर दीजेगा लवेश भाई मैंने एंड तक वीडियो देखिया और मुझे वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई है अगर आपका यह वाला पर पुश कर दूँगा आप चाहतब पर से देख सकते हैं काफी जदाँ सैंख ही साणी इसकी लिंक भी में डिस्क्रिप्शिर मॉक्स में देदूआ goose या गलेक्छर टू न है उसकी भी लिंक मं डिस्क्रिप्शन ॉक्क तक के लिए पाए-वाए